हाँ तो भाई स्वागत है हमारी जनता का नए पॉडकास्ट में। जैसे कि हमारी जनता spiritual podcast को बहुत प्यार देती है, तो आज हमारे बीच फिर से आ चुके हैं हमारे दोस्त अंकुश। इनको आपने हमारे पुराने पॉडकास्ट में भी देखा होगा। वो वाला पॉडकास्ट थोड़ा सा business ओरिएंटेड था, थोड़ा सा स्पिरिचुअल था। ये वाला पॉडकास्ट पे हम लोग थ्रू आउट स्पिरिचुअल बात करने वाले हैं। आप सभी लोगों ने रामायण को एक तरीके से समझा है, पढ़ा है और देखा है। आज ये एक नया पर्सपेक्टिव लेकर आए हैं रामायण को लेके कि रामायण से आप लोग कैसे business पर्सपेक्टिव ग्रो कर सकते हो, उससे कैसे business को समझ सकते हो। तो अंकुश, स्वागत है भाई तेरा फिर से।
सबसे पहले तो भाई बहुत बहुत धन्यवाद।
राम राम भाई, स्वागत है।
<laughs> राम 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 राम। तो शुरू करते हैं सीधा ही। तो पहले तो मैं ये बता दूँ मेरा पर्सपेक्टिव बना कैसे है, है ना। तो मैं मैंने बताया था लास्ट वाली पॉडकास्ट में मैं थिएटर करता हूँ, करता था। तो 2011 से मैं रामलीला करता था, रामलीला करता हूँ, अभी भी करता हूँ। तो उसमें लक्ष्मण का भी कैरेक्टर किया हुआ है, सीता का भी कैरेक्टर किया हुआ है, श्री राम का किया हुआ है बचपन में, है ना।
सीता का कैरेक्टर आपने प्ले किया है। अच्छा।
तो जब आप थिएटर करते हो ना तो आपका कैरेक्टर के लिए जो पर्सपेक्टिव है ना एकदम डिफरेंट होता है, आप कैरेक्टर को अलग तरह से समझते हो। तो जब मैं कैरेक्टर को पढ़ रहा था तो तब मैं एज अ भगवान नहीं पढ़ूंगा कैरेक्टर को ना, मैं एज अ कैरेक्टर ही पढ़ूंगा। तो उसके बाद मेरा और थोड़ा ओरिएंटेड हुआ, मैं स्पिरिचुअलिटी की तरफ मैंने और ध्यान से रामचरितमानस पढ़ना चालू किया। फिर मैं business फील्ड में आया। तो फिर मैंने सोचा कि मेरे पास ये जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, अब इस चीज़ को अगर मैं इस पर्सपेक्टिव से पढ़ूंगा तो क्या मैं सीख सकता हूँ। फिर मैंने रियलाइज़ किया कि रामायण से हम सिर्फ स्पिरिचुअलिटी या आध्यात्मिक या धार्मिक चीज़ें नहीं, रामायण से हम लीडरशिप भी सीख सकते हैं, रामायण से मैनेजमेंट लेसन सीख सकते हैं, रामायण से आप ये भी सीख सकते हो कि आपको सामने वाले कॉम्पिटिटर को कैसे हराना है। इतनी डीप बातें वहाँ से सीख सकते हो। अब जैसे एग्जाम्पल लेके चले हम, तो सबसे पहले तो रामायण के सबसे मेन कैरेक्टर है श्री राम। तो श्री राम का अगर हम कैरेक्टर लेके चलें कि श्री राम कैसे एक बहुत अच्छे लीडर हैं, उसके बाद ये भी बात करेंगे कि वो कैसे कंपैरिजन करेंगे उनका कि जो सामने वाली पार्टी है रावण है जैसे, तो रावण के लीडरशिप से और उनके लीडरशिप में क्या डिफरेंस है, ये बात करेंगे। तो श्री राम की लीडरशिप की अगर मैं बात करूं तो श्री राम एकदम ही एक्सट्रीम राइट कैरेक्टर है, मतलब सब कुछ उनको देना है स्टार्टिंग से लेके एंड तक, कि हर चीज़ सेक्रीफाइस करनी है, हर चीज़ देनी है, चाहे वो राज्य हो गया, खुद का राज्य जो कि खुद को ही मिलने वाला है, लेकिन वो भी अपने भाई को दे दिया, चले गए वनवास। उसके बाद वनवास जाके जैसे सीता माता को लेके चले गया रावण, ठीक है, वो एक सेक्रीफाइस वहाँ पे हुआ। उसके बाद आगे चल के फिर से उन्होंने सीता माता का सेक्रीफाइस किया। तो उनकी पूरी लाइफ में थ्रू आउट उन्होंने सिर्फ दिया है। और अगर दूसरी तरफ हम बात करें रावण का कैरेक्टर, रावण का कैरेक्टर एकदम ही एक्सट्रीम लेफ्ट कैरेक्टर है, उसको सब कुछ लेना है, चाहे खुद का है नहीं है, सब कुछ लेना है। और वो भी एक्सट्रीम कि अगर ज्ञान है, मान लो कि एजुकेशन है, तो सबसे एक्सट्रीम लेनी है कि सब सबसे ज़्यादा ज्ञान मेरे पास होना चाहिए। पैसा है तो पैसा भी सबसे ज़्यादा मेरे पास होना चाहिए। सोने की लंका, चाहे वो अपने कज़न मतलब कुबेर की थी, पर वो छीन ली, है ना, हर चीज़ मेरे पास होनी चाहिए, हर चीज़। वो छीनने वाला जो था, पंगा लेना सबसे, मतलब तीनों लोगों के भगवान श्री राम से पंगा ले लिया, तो वो दोनों जो एक्सट्रीम कैरेक्टर्स है ना, वो
वो पंगा भारी पड़ गया फिर।
पंगा भारी पड़ गया, पंगा भारी पड़ गया।
<laughs>
तो वो वो जो कैरेक्टरिस्टिक्स है ना दोनों की, उससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अब जैसे श्री राम की लीडरशिप से मैं क्या सीखता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया कि मैं चेन्नई से छोड़ के हिमाचल जाके मैं शिफ्ट हुआ, वहाँ पे मैंने लोकल लोगों को खुद खुद सिखाया, मैंने उनको एम्प्लॉयमेंट जनरेट किया वहाँ पे। तो मैंने कहाँ से सीखा ये? मैंने रामायण से सीखा ये। जैसे श्री राम जब वनवास गए तो श्री राम एक ऐसे कुल से, जैसे खानदान से जो कि उस टाइम का सबसे बड़ा खानदान था। उस टाइम पे जैसे रघु हुए हिस्ट्री में, है ना, उस टाइम पे जो भी उनके जो पूर्वज रहे हैं वो बहुत हरिश्चंद्र, तो इतने लोग उस टाइम पे रहे हैं उनके ख़ानदान से। तो वो चाहते तो जाके अलग राजाओं के साथ मिलके भी कोलैबोरेशन कर सकते थे वहाँ पे, उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने किसकी हेल्प ली? उन्होंने हेल्प ली उन लोगों की जिनको कोई पूछता नहीं था, छोटे लोगों की हेल्प ली, ठीक है। उन लोगों को उन्होंने जब सीता माता का हरण भी हो गया तो उन्होंने क्या सेना बनाई, बानरों की सेना बनाई। वहाँ पे बाली और सुग्रीव का जिक्र आता है, जानते होंगे। तो अगर मैं या कोई भी उनकी जगह पे होगा तो वो बाली को प्रेफर करेगा, क्योंकि बाली ज़्यादा पावरफुल है, बाली के पास ज़्यादा सेना है, सब कुछ बाली के पास ज़्यादा है। तो वो क्यों सुग्रीव के साथ उन्होंने कोलैब किया, सुग्रीव को क्यों उन्होंने अपना फ्रेंड बनाया? उन्होंने सुग्रीव को इसलिए फ्रेंड बनाया क्योंकि सुग्रीव भी खुद प्रॉब्लम में था, खुद वो चैलेंजेस फेस कर रहा था। श्री राम ने पहले उसकी हेल्प करी, क्योंकि देखो ऐसा होता है कि जब आप किसी बड़ी कंपनी है, कोई बड़ी कंपनी है, अगर आप बड़ी कंपनी से कोलैब करने जाओगे या उनको बोलोगे कि मेरे को आपके साथ एक कुछ आप आपस में एसोसिएट होना है, तो क्योंकि वो ऑलरेडी बड़ी कंपनी है तो पहला तो वो आपकी वैल्यू नहीं करेगा, दूसरा वो आपके लिए लॉयल नहीं होगा क्योंकि उसको आपकी ज़रूरत नहीं है, आपको उसकी ज़रूरत है। लेकिन अगर आप किसी स्टार्टअप के साथ कोलैब करते हो, जैसे कि श्री राम ने सुग्रीव के साथ किया, आपने उसकी प्रॉब्लम, आपने उन्होंने सुग्रीव की प्रॉब्लम सॉल्व करी, उसको उस प्रॉब्लम से बाहर लेके आए। अब उस रीज़न की वजह से क्या हुआ कि उनमें दोस्ती हो गई, rather than the collaboration it, वो दोस्ती बन गई और वो उनके लिए लॉयल बना,
मतलब जो खुद ज़्यादा चैलेंजेस फेस कर रहा है उसके साथ काम करो ताकि वो भी तुम्हारे चैलेंज को काम को ले पाए, एक्सेप्ट कर पाए।
ले पाए, कर पाए,
जैसे कहते हैं कि अगर तुम्हें अपना काम करवाना है तो फ्री बंदे को मत दो, जो बहुत बिजी है उसको दो, तो वो तुम्हारा काम करके देगा बिकॉज वो बिजी है, he knows how to work.
काम करे के। And same चीज़ वहाँ पे हुई ना, तो क्योंकि वो आपकी वैल्यू करेगा, सुग्रीव ने फिर श्री राम की वैल्यू करी और उसकी वजह से जो बाकी की सेना भी थी वो श्री राम के लिए लॉयल रही, और जब वो आगे जाके लड़े तो वो उसका रिजल्ट हम सबको पता है।
हाँ प्लस वो दिख वो केयरिंग भी था ना अपनी सेना के थ्रू के लिए और वैसे भी तो इसलिए भी नेचर वाइज भी उनका काफी वो था।
बिल्कुल वही तो यही जो है वो वहाँ से मेरे को सीखने को मिला। फिर आगे चल के हनुमान जी का जिक्र आता है, हनुमान जी का कैरेक्टर का। तो हनुमान जी से मतलब क्या सीख सकते हैं हम? हनुमान जी से सबसे बड़ा business का लेसन अगर आपको सीखना है तो कैसे कंपटीशन को हराना है ना, वो सबसे ज़्यादा हनुमान जी के कैरेक्टर से आप सीख सकते हो। जब हनुमान जी लंका में गए थे ना, एक एनल एक business में टर्म आती है SWOT analysis, strength, weakness, opportunity, threat, S W O T. ये एक इसको यूज़ करते हैं जब भी आपको किसी भी इंडस्ट्री में कंपटीशन में उतरना है।
तो उसमें आप क्या चेक करते हो कि सामने वाले की स्ट्रेंथ क्या है, पहली चीज़। उसके बाद आप चेक करते हो कि उसकी वीकनेस क्या है। तीसरा आप चेक करते हो कि उसमें अपॉर्चुनिटी है या नहीं है, और लास्ट आप चेक करते हो कि उसमें थ्रेट क्या क्या है। ये सबसे पहले हनुमान जी ने किया। जब हनुमान जी लंका में एंटर हुए तो उन्होंने सबसे पहले एक पॉइंट पे, आप आते जिक्र आते कि वो सबसे पहले एक पॉइंट पे खड़े हुए, उन्होंने पूरी लंका देखी। पहले उन्होंने देखा कि इस लंका में कितने लोग काम कर रहे हैं, कितनी बड़ी सेना है, कितने एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं। उसके बाद वो छोटा उनने साइज़ बनाया और वो हनुमान रावण को देखा उन्होंने, लीडर के रूम पे घुसे, फिर देखा कि अच्छा लीडर क्या काम कर रहा है, कैसा सोचता है, लीडर की थिंकिंग देखी उन्होंने। तो वहाँ पे उन्होंने क्या किया, पहले उसकी स्ट्रेंथ देख ली कितनी है, उसके बाद उन्होंने उसकी वीकनेस चेक करी कि उसकी वीकनेस क्या है। उसके बाद उन्होंने वहाँ पे अपॉर्चुनिटी देख देखी कि अपॉर्चुनिटी कहाँ पे बन रही है, मैं कहाँ पे पंगा ले सकता हूँ। उसके बाद वहाँ पे देखा कि थ्रेट क्या क्या हो, सबसे ज़्यादा थ्रेट क्या हो सकता है। ये सब चीज़ें एनालिसिस करने के बाद उन्होंने लंका पे हमला किया और लंका को जला के वापस अपने वापस आ गए। तो ये वहाँ पे हमें सीखने को मिलता है। तो ऐसे ही बहुत सारे इंसिडेंट्स हैं रामायण में जिनसे हम लीडरशिप सीख सकते हैं। और रावण से हम क्या सीख सकते हैं। जनरली लोग ये मानते हैं कि रावण बुरा है, रावण बुरा है। मैं रावण को एज अगर लीडर पढ़ने जाऊँगा तो जो इंसान इतनी बड़ी सेना चला रहा है, है ना, जो इतनी बड़ी लंका का मालिक है, तो उसमें कुछ तो क्वालिटी होगी। तो मैं ये मानता हूँ कि रावण की जो सक्सेस है उसके पीछे का रीज़न भी रावण है, और उसकी जो फॉल है उसके पीछे का रीज़न भी रावण है। तो सक्सेस टाइम पे, मतलब अब जैसे आप तीनों हो, ठीक है, आप तीनों की सक्सेस के पीछे का रीज़न ये है कि आप तीनों एक साथ हो, आप तीनों में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग इतनी है, आप तीनों एक दूसरे की सुनते होगे, जितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ऐसा होता होगा ना। रावण के एडवाइजरी, इसको एडवाइजरी बोर्ड मान के चलते हैं हम। तो जो रावण का एडवाइजरी बोर्ड था उसमें कौन है? देखो, मेघनाथ, विभीषण, एक तरफ जो बंदा बहुत ज़्यादा पावरफुल है, दूसरी तरफ जो बहुत ज्ञानी है, दोनों अलग कैरेक्टर्स हैं। रावण खुद इन दोनों का मिक्सचर है, जो ज्ञानी भी है और पावरफुल भी है। तो ये एडवाइजरी बोर्ड था जब रावण सक्सेस हो रहा था। लेकिन जब रा, रावण का जो फॉल आया तो रावण सिर्फ एडवाइजरी बोर्ड से वही सुनता था जो उसको सुनने में अच्छा लगता था या जो उसके ईगो को सेटिस्फाई करता था। तो मेघनाथ वो बोलता था जो रावण को नहीं करना चाहिए, जो रावण को सेटिस्फाई करता था। विभीषण सिर्फ वो बोलता था जो रावण को करना चाहिए, जो रावण को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। फिर हुआ क्या, हुआ ये कि रावण ने विभीषण को कर दिया आउट कि भाई तुम जाओ, उनको बोर्ड से निकाला। बोर्ड में कौन बच के? सिर्फ दो पावर वाले आदमी, क्योंकि रावण का ज्ञान वाला पार्ट वहाँ पे चल नहीं रहा था। और उसके बाद विभीषण निकला स्मार्ट आदमी। विभीषण ने क्या किया, विभीषण ने जाके कंपटीशन ज्वाइन कर लिया कि मैं भाई कॉम्पिटिटर को ज्वाइन करता हूँ। उसने कॉम्पिटिटर को ज्वाइन किया, कॉम्पिटिटर को जाके बता दिया कि तुम्हारी कि सामने वाले की प्रॉब्लम क्या है। क्योंकि हम, हमने सुना है कि जब राम और रावण का युद्ध हो रहा था, श्री राम और रावण का युद्ध हो रहा था, तो रावण के बार बार सिर कट रहे थे, वापस आ जा रहे थे। फिर विभीषण जी बताते हैं कि भाई आप यहाँ पे मारो तो वो उसका जो उसका जो अमृत है वो ख़त्म हो जाएगा, मर जाएगा। अब ये तो हो गई स्टोरी। अब पर्सपेक्टिव ये है कि विभीषण ने ये बताया कि उसकी मेजर प्रॉब्लम क्या है, और श्री राम ने सीधा प्रॉब्लम पे अटैक किया, और जैसे ही प्रॉब्लम पे अटैक किया कंपटीशन खत्म। तो इसको मैं इस पर्सपेक्टिव से लेता हूँ
भाई तुम्हारी रील सामने आई थी मेरे, तो मैंने कहा यार ये भाई ये एक अलग पर्सपेक्टिव दिखा रहे हैं रामायण का, तो इनको तो लेके आना बनता है अपने पॉडकास्ट में फिर से। और काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया भाई तुमने, बहुत सही है ये।
मैंने ना ये एक्चुअली बंद कर दिया था।
हाँ।
मैंने अपना एक तो ये पर्सपेक्टिव ही बंद कर दिया था, दूसरा कंटेंट तो मैं डालता ही नहीं था, जैसे हमने लास्ट टाइम बात करी थी। हुआ ये था कि जब हमने लास्ट टाइम पॉडकास्ट शूट करी ना, तो उसमें मेरी मेरे पॉडकास्ट में डेफिनेटली इंसान की रियल साइड बाहर आती है। आप जितना मर्जी फेक बन जाओ, रील में गाड़ी वाड़ी दिखा दो, कपड़े वपड़े दिखा दो, वो तो एक वो तो एक, एक साइड बन जाती है ना। पॉडकास्ट में इंसान की रियल साइड निकल के आती है। उसमें जो साइड निकल के आई ना मेरी, उसको लोगों ने पसंद किया और वो लोग मेरे पेज पे आए, लोगों के मैसेजेस आए, तो मैंने पढ़े भी। तो मैं फिर कन्फ्यूज़न स्टेट में आ गया था कि यार मैं अब क्या करूँ, कि एक तो आइडेंटिटी वो है जो हमने बनाई है और एक है कि जो आइडेंटिटी अपनी है, अब मैं शिफ्ट कैसे करूँ इस आइडेंटिटी में। तो फिर क्या हुआ कि वृंदावन जाना हुआ मेरा। तो जब मैं वृंदावन गया तो वृंदावन जैसे मैं जनरली लास्ट टाइम भी आया था, देखो यहाँ पे तीन चार अंगूठियाँ पहनी हुई थी ना मैंने, तो वहाँ पे जाके क्या हुआ कि वो सब उतारा हुआ था मैंने, और धोती और कुर्ते में वहाँ पे मैं रहा, कुछ भी नहीं पहना था, लाइक घड़ी घड़ी तक नहीं पहनी थी वहाँ पे। वहाँ पे मैंने ये रियलाइज़ किया कि यार जो अपनी रियल आइडेंटिटी है उस पर रहते हैं, क्योंकि फेक मैं कितना टाइम बन जाऊँगा। फेक से लोग आ जाएंगे ज़्यादा कि हाँ लोग देखते हैं कि घड़ी वड़ी अच्छे कप देख के, कपड़े देख के, कि लोग आते हैं इंस्टा पे, तो लोग देखते हैं उन चीज़ों को, लेकिन कितना टाइम चलेगा वो, और मैं क्या वैल्यू दे रहा हूँ अपने लोगों को जो मेरे साथ लोग जुड़े हुए हैं। तो फिर वहाँ से मैंने डिसाइड किया कि नहीं, जो अपनी रियल आइडेंटिटी है वही करेंगे। और जो अपनी सीरीज़ रामायण इन बिजनेस, मैंने सीरीज़ का नाम दिया है इंस्टा पे, जिसको मैं डाल रहा हूँ, यूट्यूब पे भी डालना चालू किया है, उसको कंटिन्यू करूँगा।
पर इस पे तो भाई आपको अ, लोग अपोज भी करते होंगे थोड़ा इस चीज़ को कि आप ऐसे रामायण को ऐसे भी पोर्ट्रे क्यों कर रहे हो, उसमें भी करते होंगे लोग।
नाइन्टी परसेंट लोग तो पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे रहे हैं अभी तक। एक आधा कोई कमेंट आ जाएगा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हो, तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ऐसा ही करो, मैं तो सिर्फ अपना पर्सपेक्टिव शेयर करूँगी जो मेरे को लगता है, मेरा पीओवी है। क्योंकि हमारे ग्रंथ सिर्फ लोगों, लोग मिथोलॉजी बोलते हैं ना जिन चीज़ों को, हम सत्योलॉजी बोलते हैं उसको, क्योंकि ये ऐसा हुआ है, क्योंकि जो चीज़ हुई है, अब उसको तुम किस किस तरह से ले रहे हो वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है।
हम्म। सही बात है।
लोग भगवत गीता को सबसे ज़्यादा मानते हैं कि ये लीडरशिप के लिए सबसे बेस्ट बुक है। तो अगर भगवत गीता में इतना ज्ञान छिपा है जिसको लोग पढ़ रहे हैं और पढ़ के इतना आगे बन रहे हैं, तो रामायण में भी वो छिपा है, बस हमें उस तरह से उस ज्ञान को पढ़ने की ज़रूरत है।
सही बात है भाई। और ज़रूरी नहीं कि एक चीज़ एक ही चीज़ के लिए बनी है, आप उसमें से क्या डिराइव कर रहे हो, आपका पर्सपेक्टिव कैसे चेंज हो रहा है, और वो हर कोई अपनी अपनी फील्ड में अप्लाई कर सकता है। कोई स्पोर्ट्समैन है वो पढ़ के अपनी स्पोर्ट्स की नॉलेज बढ़ा सकता है, या वो अप्लाई कर सकता है, या उसी नॉलेज को उस उसमें यूज़ कर सकता है। कोई बिजनेसमैन है वो business में यूज़ करेगा। तो ये तो बहुत अच्छी बात है भाई। और हम तो ब्लेस्ड है कि हम ऐसे religion से आते हैं जहाँ पर ऐसी नॉलेज और टीचिंग्स हैं जिनको यूज़ करके हम अपनी लाइफ में आगे ग्रो कर सकते हैं। तो ये तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है भाई।
एक सजेशन आया था मेरे को कि आप तिलक लगा के वो करा करो, मतलब अभी कल ही आया सजेशन, तो अच्छा सजेशन अच्छा था वो, तो ट्राई करेंगे।
हाँ यार अच्छा अच्छा लगेगा।
कर सकते हो भाई, लेकिन आप कह रहे थे कि आप कर रहे हो जैसे रामायण के आप जैसे वीडियो बना रहे हो, रील्स बना रहे हो, तो लोगों ने आपको अनफॉलो भी करा है।
तो जब मैंने कहा ना कि मेरी आइडेंटिटी बिल्ड हो गई थी ना, एक मेरी एक ऐसी आइडेंटिटी बिल्ड हुई थी कि एक business वाला आदमी जो कि फैशन में भी घुसा हुआ है, मतलब फैशन इंडस्ट्री में भी हूँ मैं, हम फैशन वीक्स ऑर्गेनाइज कराते हैं, मैं स्पॉन्सर करता हूँ। तो क्या है कि एक आइडेंटिटी थी जिसमें सब ब्लिंग चल रहा था, मतलब दुबई गए थे तो वो, वो वाली रील्स, फिर घड़ियाँ अच्छी महंगी, सब मतलब सब महंगा, और वो चल उसको देख के लोग भी आए थे। तो क्या हुआ कि जब मैंने पहली मैंने स्टोरी डाली थी वृंदावन से, जहाँ पे मैंने शेयर किया था कि मेरी एक आइडेंटिटी बिल्ड हो गई थी जो कि मैंने रियलाइज़ किया है, मैंने अपनी स्टोरी में पूरा मेंशन किया था स्टोरी। उसके बाद मैंने पोस्ट किया था कि आज के बाद ये सब नहीं होगा, आज के बाद जो होगा वो सच होगा, सही जो मैं ओरिजिनल हूँ वही डलेगा। तो उस स्टोरी से ही मतलब करीब हज़ार दो हज़ार पहले तो अनफॉलोअर्स हुए थे। फिर जब मैंने अनाउंस किया कि मैं रामायण इन business शेयर करूँगा, अपना पर्सपेक्टिव इस तरह से शेयर करूँगा, तो हज़ार दो हज़ार तब कम हुए। ऐसे करते करते टोटल जब पहली रील मैंने डाली है, मतलब सात आठ हज़ार फॉलोअर जो थे वो गिर गए, मतलब वन हंड्रेड फोर फाइव से ninety nine, I think ninety eight point five पे हम आ गए थे। लेकिन मैंने कहा कि इस अब परवाह नहीं है नंबर्स की, देखो जो करना है।
नहीं भाई, लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो लोग आपको बढ़िया अच्छे से
अच्छा, बहुत से लोग ये बोलेंगे भाई तुम्हारी ये फेक साइड है बिकॉज तुम हो सकता है कि स्पिरिचुअल साइड दिखा के भी फॉलोअर्स गेन करना चाह रहे हो, लेकिन मैं बता दूं भाई जिस जगह से आते हैं हिमाचल से, वहाँ पे कितनी मान्यता है इन चीज़ों की, और ये भाई की रियल साइड है।
अच्छा,
अगर आपको नहीं पता तो पिछला पॉडकास्ट जाके दे, जाके देख लेना, हमने भाई की लोकल, लोकल गॉड्स की बात करी है और कितना भाई मानते हैं।
हाँ।
स्पिरिचुअलिटी का ये है ना कि स्पिरिचुअलिटी मेरे को अपने मम्मी पापा से मिली है, हमारी फैमिली से मिली है, दूसरा मेरे को मेरी जगह से मिली है, हमारी मिट्टी में है वो। हिमाचल में आपको हर इंसान में ये दिखेगा, मैं अकेला ही नहीं हूँ मोस्टली। मैं अगर 90% हिमाचल की बात करूँ, जो लोकल लोग हैं वहाँ पे, वो ऐसे ही हैं। आप, आप लोग हिमाचल जाते होंगे तो आपको पता होगा कि आप रास्ते में किसी के पास गाड़ी रोक के रास्ता पूछोगे ना, आपको कभी गलत नहीं बताएगा, उल्टा बिठा के चाय पीने के लिए पूछ लेगा वो।
बिल्कुल भाई, बहुत प्यारे लोग हैं भाई वहाँ पे। और हमें तो भाई बुरा लगा, बुरा लगता है सभी को, ऑब्वियसली बुरा लगा जो वहाँ पे हुआ।
उसके बारे में किसी ने बात भी नहीं की, वो तो डेफिनेटली मतलब
तो हम करते भाई, आप वहाँ पर थे?
मैं तो हिमाचल में रहा हूँ जब पूरा टाइम ये रहा है, मतलब मैं ब्लेस्ड हूँ कि मैं एक ऐसी जगह, मैं एक जगह पे रहता हूँ जो कि सेफ़ है। लेकिन जो हमारे सराउंडिंग्स में हुआ है, मेरे हिसाब से हिमाचल में कोई भी ऐसा परिवार नहीं है जिसका कोई ना कोई रिलेटिव जो है इससे अफेक्ट ना हुआ हो। तो मेरे को याद है हमारे घर में ना एक पाठ चल रहा था, हमारे हर वर्ष हम जो है हमारे घर पे महामृत्युंजय का पाठ करवाते हैं, तो पाठ चल रहा था, तो पाठ में एक ब्राह्मण आए हुए थे, तो वो थे एक ऐसी जगह से जहाँ पे बारिश हो रही थी। तो उनकी ऐसा था कि उनके जो बाकी फैमिली मेम्बर्स थे उनको घर से बाहर निकालने को बोल दिया था कि वो रिस्की प्लेस है कि आप बाहर आ जाओ और वहाँ पे कभी भी कुछ भी हो सकता है, कभी भी कुछ भी से उनका मतलब है कि जो उनका घर है वो जा सकता है, सीधा ये, सीधा ये बात थी। तो उनके घर से बाकी सब तो निकल गए थे, लेकिन जो उनकी पशु वगैरह थे, भैंसें वगैरह थी, वो दूसरा उनके बुजुर्ग, उनकी माता जी, वो नहीं आए थे। पूरी रात भर वो सोए नहीं है, हम बार बार, मैं और मेरे पापा बार बार जाके पूछ रहे थे कि एक तो पहले इसमें पूछेंगे भी क्या, सबसे पहला यही है क्या पूछोगे आप एक ऐसे इंसान से जिसका घर जाने वाला है। अब क्या बोलोगे कि जो भगवान को होगा वो, मतलब क्या ही बोल सकते हो आप, क्योंकि ये डेथ से भी बुरा है, किसी की डेथ से भी बुरा ही है, क्योंकि इंसान ज़िंदगी भर पैसे कमाता है अपना घर बनाने के लिए, लेकिन जब आपका घर ही चला जाए तो क्या बचा।
हम्म सही बात। सही बात।
आप एक दिन किसी के यहाँ पे रह सकते हो, दो दिन रह सकते हो, तीन दिन रह सकते हो, उसके ज़्यादा नहीं रहा जाता। अपना घर अपना होता है। वो जब वो इंसिडेंट, मतलब जो वो आप उनकी जो मैंने देखा वो पर्सनल फील हुआ ना वो, कि एक इंसान मतलब कि उसके साथ ये सब हो रहा है, वो बंदा यहाँ, वो यहाँ पे कमा रहे हैं, वो यहाँ से जा भी नहीं सकते हैं, वो जा भी नहीं सकते हैं। फिर सुबह हुई तो हमने पूछा कि तो वो जगह बच गई, उनका घर बच गया, आगे से एरिया चला गया, साइड से चला गया, यहाँ से चला गया, उनका घर बच गया। अब पता नहीं कितना टाइम बचा रहेगा, ये भी है, बारिश अगर कल दोबारा हो जाती है तो। लेकिन कितनी सारी वीडियोज़ हैं पड़ी हुई जहाँ पे हम देख रहे हैं कि लोगों के गाँवों के गाँव चले गए, पहाड़ के पहाड़ चले गए।
भाई बहुत बहुत हार्ट ब्रेकिंग है भाई। मैं एक वीडियो देख रहा, बंदा चिल्ला रहा है, मम्मी मम्मी बोल रहा है, पता नहीं वो मैं ये अज्यूम कर रहा हूँ उस वीडियो को देखकर कि घर वाले अंदर हैं और बच्चे लोग बाहर हैं और वो पूरा घर चला गया।
हमारे, मेरे मम्मी के रिलेटिव्स हैं, आ, मम्मी के ससुराल के घर के बगल में घर है, तो वो शिमला में रहते थे। उस परिवार में आठ लोग थे, वो गए थे शिमला में मंदिर में माथा टेकने, जिस मंदिर में ट्रेजेडी हुई है। आठ में से सात लोग ऑन स्पॉट ख़त्म, एक बच्ची बची है सिर्फ, अब पता नहीं वो भी सीरियस है, उसका मेरे को भी कन्फ, वो भी सीरियस है मतलब। तो पूरा का पूरी फैमिली चली गई। ऐसी एक नहीं, पता नहीं कितनी फैमिलीज़ जो हैं वो चली गई, कितने कितने लोगों के घर ही चले गए। लेकिन इससे भी सैड बात है कि इसके बारे में कोई बात ही नहीं कर रहा है। पता नहीं हिमाचल के बारे में, हिमाचल में कुछ होता है, हिमाचल को उतना प्रायोरिटी दी नहीं जाती किसी भी चीज़ में। इतनी बड़ी ट्रेजेडी हुई है, इतना बड़ा आपदा आई है, उसके बारे में ना तो कोई बहुत बड़ा कोई इन्फ्लुएंसर उतना बड़ा बात कर रहा है, ना न्यूज़ चैनल्स पे बात चल रही है। न्यूज़ चैनल को अभी भी वही लप, मतलब सचिन की उनको वो करनी है, सीमा की बात करनी है, उनको सचिन की बात करनी है, उनको ये बात नहीं करनी वहाँ पे लोग मर रहे हैं। कि एटलीस्ट अगर आप कुछ करोगे, क्योंकि मैं देखता हूँ यार कहीं पे, कहीं भी जगह पे छोटी मोटी भी अगर बाढ़ आ जाती है तो फंड रेजर्स चालू हो जाते हैं, है ना।
हाँ एक्चुअली
लोग मतलब बड़े बड़े यूट्यूबर स्ट्रीम करना चालू करते हैं कि हम वहाँ पे फंड देंगे। मैंने अभी तक भी हिमाचल के लिए किसी भी यूट्यूबर को ये नहीं देखा कि वो स्ट्रीम कर रहा है।
नहीं भाई डेफिनेटली लोगों को बात करनी चाहिए और जितनी हेल्प हो पाए करनी चाहिए।
करनी चाहिए, क्योंकि इस टाइम पे तो ऐसा है यार, आप, आप एक रुपया भी दोगे ना, वो किसी ना किसी को शायद एक टाइम पर खाना दे रहा होगा हिमाचल में।
क्योंकि बारिश तो रुक गई अभी, बारिश तो बंद हो जाएगी, लेकिन जो गांव चले गए हैं ना वो बनने में पता नहीं कितना टाइम लगेगा। जिसका घर चला गया, अभी एक वीडियो आई थी सोलन की है, एक इंसान ने करीब शायद पाँच मंजिला मकान है, अंदर गाड़ी खड़ी हुई है, ना तो वो गाड़ी बाहर निकाल पाए ना वो मकान को बचा पाए, पूरी की पूरी बिल्डिंग विद गाड़ी चली गई।
रमेश भाई पीछे हटा, पीछे हटा, तू कुछ नजर रे।
गया गया गया।
अब गया।
भाई ये देखो साइंटिफिकली कहें तो क्लाइमेट चेंज ही माना जाएगा। वैसे वहाँ के लोकल लोग क्या कहते हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है, कोई वहाँ पे कुछ वो अपनी उनकी भी कुछ रीजनिंग है कि ऐसा क्यों हो रहा है?
भाई क्योंकि जैसे कहा जाता है कि हिमाचल में काफ़ी देवी देवताओं का वास है, सब लोग इतना मानते हैं, लेकिन अगर उन देवी देवताओं को तुम उदास कर देते हो या कुछ कर देते हो तो वो फिर ऐसी चीज़ें हो जाती हैं। ये चीज़ भी काउंट होती है, वहाँ के लोकल लोग ये कह रहे हैं।
ऐसा मैंने एक पर्सपेक्टिव सुना है, मेरे को नहीं पता कि ये सही है या गलत है, मैंने कहीं पे पढ़ा है ये पर्सपेक्टिव कि ये पूरी की पूरी आपदा का तो नहीं मैं बोल सकता, लेकिन बिजली महादेव है हमारे हिमाचल में, और जहाँ पे कि हर साल जो है बिजली गिरती है शिवलिंग पे, शिवलिंग टूट जाता है, उसका माखन से उसको जोड़ के पूजा, सब आपने सब सबने सुना होगा। तो वहाँ पे शायद रोप वे बन रहा है ऊपर जाने के लिए, तो जब रो
भाई जिन लोगों ने नहीं सुना वो बता दो एक बार शॉर्ट में फिर से।
तो बिजली महादेव, जैसे हिमाचल में बहुत सारे कैलाश हैं, आपने सबने सुना होगा, किन्नर कैलाश है, ये सब, तो मणि महेश है, तो ऐसे बिजली महादेव है। बिजली महादेव में क्या होता है कि हर वर्ष बिजली गिरती है, पहाड़ से क्रॉस होके वो सीधा शिवलिंग पे गिरती है, शिवलिंग टूटता है, उसके शिवलिंग के जो पीसेस होते हैं उनको माखन से जोड़ा जाता है और पूरा उसके बाद उसकी पूजा होती है, और वो वैसे ही रहता है, उसका टूटता नहीं है वो, उसका हर वर्ष ये साइकिल रिपीट होता है हर वर्ष। तो इस बार अभी रोपवे बन रहा है, ऐसा रोपवे अभी बना नहीं है, रोपवे शायद बनने की बातचीत चल रही है। तो जब रोपवे बनेगा तो उस रास्ते में जितने पेड़ आते हैं वो पेड़ों का कटान होगा बहुत ज़्यादा, क्योंकि जहाँ से वो चालू होगा जहाँ पे वो एंड होगा उसमें बहुत सारे पेड़ जाएंगे।
अच्छा।
दूसरा पहाड़ पे वो बनेगा तो हो सकता है कि आगे चल के उसका नुकसान हो, तो लोग उसको बहुत अपोज कर रहे हैं जो वहाँ पे लोकल रह रहे हैं। शायद वहाँ के जो देवता हैं उन्होंने भी मना किया है कि ये मत बनाओ। तो कुछ लोग ये भी मान रहे हैं कि बिजली महादेव जो है नाराज़ हो चुके हैं ऐसा। तो ऐसे बहुत सारे पर्सपेक्टिव जो हैं वो अलग अलग लोगों में हैं कि हमारे देवता नाराज़ हों कि आपने पहाड़ों को काट के रास्ते बनाए, आपने ये बनाए। देखो डेवलपमेंट होना भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन सस्टेनेबल डेवलपमेंट होना उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप एक ऐसा डेवलपमेंट करो जो सस्टेन करे। अब इतने बड़े बड़े हाईवेज हमने बनाए, टूट गए ना वो, कहाँ क्या क्या बचा, हाईवेज ही ख़त्म हो गए, रेलवे ट्रैक्स टूट गए।
हाईवेज ही ख़त्म हो गए।
मतलब शिमला वाला जो रेलवे ट्रैक है उसकी आप वीडियो देखोगे तो करीब मेरे हिसाब से 300 मीटर तक सिर्फ ऊपर की पटरी रह गई है, नीचे नीचे की ज़मीन चली गई है, बचा ही नहीं है।
कुछ बचा ही नहीं है भाई।
शिमला थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट ख़त्म हो चुका है बारिश की वजह से।
ये क्यों हुआ है? ये ये हमारी गलतियाँ हैं। इसमें लोग जब ऐसा कुछ होता है ना, लोग भगवान को ये महादेव रुको, महादेव रक्षा करो, महादेव ने थोड़ी ना बोला था तुमको ये सब करने को। अब गलतियाँ हमने खुद करी हैं तो भुगतना भी हमें पड़ेगा। बहुत सारे लोग, मतलब अभी मैं पढ़ देख रहा था इंस्टा रील्स पे कि लोग डाल रहे हैं कि महादेव गुस्से में आ गए हैं तो ये हो रहा है, महादेव गुस्से में आ गए हैं तो ये हो रहा है। यार महादेव गुस्से में क्यों आए हैं उसका कारण भी तो तुम ही हो, अगर महादेव गुस्से में आए हैं तो।
भाई वैसे ये जो अ, कारण तुम ही लोग हो, ये बेसिकली गवर्नमेंट होगी, बिकॉज अभी तुमने अच्छी बात बोली डेवलपमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, तो इसके पीछे का कारण तो गवर्नमेंट ही है अगर वहाँ पे काम कर रही है वो।
हाँ, हम दोनों दोनों को ऐसा नहीं मैं एक एक तरफ हम डायरेक्ट करें। देखो यार, जब भी कोई हिमाचल में घूमने आता है, हमने कितनी देखी है कि आप जिस जगह पे जाते हो वहाँ पे गंदगी कितनी है हर जगह पे। तो मतलब हिमाचल में जो जो जगह टूरिस्ट प्लेस है ना, वो तो गंदी हो चुकी है। हिमाचल लोग आते हैं कि आप साफ जगह आओगे, साफ फ्रेश एयर लोगे, सुंदरता है, लेकिन वो सुंदरता सुंदरता रही नहीं, रख छोड़ा नहीं उसको।
पहाड़ है, सुंदरता है और हम्म।
जहाँ पे मैं रहता हूँ ना, हम लकी फील करते हैं कि हमारे यहाँ पे टूरिस्ट प्लेस नहीं है, कि हमारे यहाँ लोग नहीं आते, क्योंकि अगर वो चीज़ें हमारे यहाँ की जगह डिस्कवर होगी तो लोग आएंगे और वो भी गंदी हो जाएगी।
सही बात है।
कि वही बात है कि डेवलपमेंट होना एक सही चीज़ है, लेकिन सस्टेनेबल डेवलपमेंट होना जो है वो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सस्टेनेबिलिटी नहीं होगी ना तो ऐसे ही रिजल्ट्स हमें देखने को मिलेंगे जो कि हमने अभी देखे हैं। ये पहली बार, मतलब मेरी मेरी तेईस साल उम्र है, मेरे पापा की फोर्टी फाइव फोर्टी सिक्स एज है, और मेरे बड़े पापा उनकी पचास है। मेरी मेरे रिलेटिव्स तो उनका ये कहना है कि उन्होंने अपनी पूरी लाइफ स्पैन में आज तक ऐसा नहीं देखा हिमाचल में। तो सोचो कितनी बड़ी ट्रेजेडी हुई है हिमाचल में।
भाई हिमाचल में जैसे लोग पूछते हैं ना देवताओं से कि ये करें ना करें, और अगर चीज़ उसी हिसाब से उनके हिसाब से कि वो कह रहे हैं कि हाँ ठीक है ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, तो ना ही हो तो बेटर है।
बेटर है। लेकिन जो प्रेजेंट गवर्नमेंट अभी तो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं वो, मतलब ट्रेजेडी से निपटने के लिए, क्योंकि उनके जो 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 हमारे प्रेजेंट सीएम है, ग्राउंड पे जाके खुद मतलब अपनी सिक्योरिटी उन्हें छोड़ दी कि मेरी सिक्योरिटी को भी आप इन कामों में लगाओ, कि सफाई इस जो जहाँ पे पहाड़ वहाड़ गिरे हैं इन सब करने में, लोगों की हेल्प करने में, रेस्क्यू में लगाओ, रेदर देन कि मेरे को सिक्योर करने में खुद जाके वो ऐसा काम कर रहे हैं। तो अब जो ये गलतियाँ हुई हैं ना, या तो ये पास्ट गवर्नमेंट्स की गलतियाँ हैं, क्योंकि अभी जो रोड उन्होंने थोड़ा ना बना, अभी तो एक साल पहले गवर्नमेंट आई है, नई जो गवर्नमेंट आई है, जो पास्ट में गलती हुई है वो गलतियाँ हैं ये। और अच्छे से जिस चाहे उसमें कोई ये नहीं है कि एक पर्टिकुलर पार्टी की बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि पास्ट में हमारे हिमाचल में एक टाइम पे एक पार्टी, दूसरे नेक्स्ट सेशन में दूसरी पार्टी चेंज हो जाती है। तो वैसी चीज़ है कि एक की गलती नहीं है, गलती हर एक इंसान की है जो बार बार आके जिसने किया है। लेकिन अगर वो ये सोच के चलते कि नहीं हम सिर्फ पाँच साल के लिए नहीं, डेवलपमेंट जो लॉन्ग टर्म हो, तो शायद ये चीज़ें नहीं होती।
सही बात है भाई। और जैसे मनाली जैसे स्पॉट्स हैं जहाँ पर इतना फुटफॉल हो रहा है, तो वहाँ पे लोग बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आड़ी टेढ़ी कंस्ट्रक्शन कर देते हैं, जितने फ्लोर्स अलाउड नहीं है उससे ज़्यादा बना दिए लालच के चक्कर में, फिर वो ऐसे ही रिजल्ट होते हैं।
पहाड़ों से मतलब ऊपर को निकाल के पिलर सड़क से बना के मकान बनाए हुए हैं। देखे होंगे आपने दुकानें, जब मनाली आप भी गए थे हिमाचल तो आपने देखा होगा कि कैसे पहाड़ों से नीचे बीच में से पहाड़ के बीच से पिलर निकल के ऊपर तक सिंगल पिलर और ऐसे मकान बनाए हुए हैं।
हाँ।
भाई जब हम गए थे, हमने कैफ़े में हमने बैठे, मतलब वहाँ पे बैठे थे, हमने चिल किया था, खाना वाना खाया था वहाँ पे। लेकिन फिर उसके बाद जब हम वापस आए, बाढ़ आई तो वो कैफ़े भी उसमें डूब गया। तो भाई हमें खुद लगा कि यार कि क्या ही हो गया भाई वहाँ पे, बहुत ही गलत
ख़त्म हो गया भाई।
मनाली भी ख़त्म हो गया है ऑलमोस्ट।
हुआ है।
मनाली में भी वीडियोस देखी होंगी आपने, और कुछ वीडियोस तो ऐसी हैं जो कि आई नहीं बाहर।
हम्म।
कितने वीडियोस ऐसी होंगी जो बाहर ही नहीं आई। तो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हुआ है जो भी हुआ है, और बुरा हुआ है। अब बस यही है कि लोग सपोर्ट करें हिमाचल को इन इस सिचुएशन में, क्योंकि हिमा वही बात आ गई ना कि जैसे जो अपने नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज़ है उसके बारे में लोग ज़्यादा बात नहीं करते कि मणिपुर में इतना बड़ा, हम सब ने देखा कि इतना बुरा इतना बुरा वहाँ पे कांड हुआ, उसके बारे में भी कोई बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं हुई। सेम चीज़ अब हिमाचल में इतनी बड़ी ट्रेजेडी हुई है ना, कोई बात ही नहीं कर रहा है। तो अभी आपसे मैंने बात की तो आपने कहा कि हम इस बारे में बात करेंगे, ये बात उठाएंगे, क्योंकि यार ये बात को किसी को तो करनी पड़ेगी, किसी को तो जाके सामने बोलना पड़ेगा यार। यू मैं तो आप, आपकी कम्युनिटी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर कोई हमारी ये देख के कि आप यार इतने, आपने हर चीज़ के लिए स्ट्रीम करी, आपने किस मतलब कि बिग बॉस तक के लिए आपने स्ट्रीम कर दी, तो आप इसके लिए स्ट्रीम नहीं कर सकते जिससे कि शायद किसी का घर बन जाए।
सही बात है भाई, बिल्कुल करना चाहिए। और हमारी तरफ से भी जो भी हो पाएगा हम डेफिनेटली,
फंड रेज का हम कर सकते हैं किसी अच्छे एनजीओ के साथ।
तो आप ही हमें बताना तब तक कौन से एनजीओज वहाँ एक्टिव है, हम इस पॉडकास्ट के डिस्क्रिप्शन में लिंक तब तक लगा देंगे। और जितने भी लोग अगर आप कुछ भी कंट्रीब्यूट करना चाहो तो डेफिनेटली आप कर सकते हो,
स्क्रीन्स पे भी हम लगा देंगे, स्क्रीन्स पे डिटेल्स आ जाएंगी सारी, और साथ ही साथ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, तो वहाँ से आम जनता जितना भी हेल्प करना चाहती है, हज़ार, पाँच सौ, दो हज़ार, जितना भी तुम कर सकते हो अपनी तरफ से कर दो, हम लोग भी करने वाले हैं।
जो आपकी पॉकेट अलाउ करे ज़रूर करो, डेफिनेटली डेफिनेटली भाई। चलो ये चीज़ तो अच्छी हुई इस पॉडकास्ट के थ्रू। और भाई लास्ट टाइम आप ये आपका जो भद्राक्ष है ये बहुत अट्रैक्ट करता है मुझे और बहुत अच्छा लगता है ये। तो अभी और कुछ नए रुद्राक्ष भद्राक्ष के बारे में जब आपने लोगों को अवेयर करा था तो रील्स में काफ़ी अच्छा चला था, तो मैं चाहता हूँ थोड़ी और इन्फॉर्मेशन अगर आप लाए हो हमारे लिए तो प्लीज़ शेयर करो।
लास्ट टाइम जब मैं आया था तो मैंने कहा था कि हमने स्टार्टअप शुरू किया था वो सनातन धर्म के ऊपर, जो जिसको शुरू किया तब शायद एक महीना भी नहीं हुआ था।
हाँ।
तो मैंने ये भी बताया था कि मैंने अपने को फाउंडर को बोला था कि मैं मेरे तेरे को सिर्फ तीन महीने चाहिए मेरे को सिर्फ तेरे, और मैं तेरे को सैलरी दूंगा तीन महीने तक, लेकिन तीन महीने में मैं इतना बड़ा बना दूंगा कि तेरे तेरी सैलरी जो स्टार्टअप निकालेगा और ख़ुद मेरे को भी निकालेगा। तो जब यहाँ से पॉडकास्ट से हम बाहर आए हैं, तो जैसे हमारा पॉडकास्ट बाहर आया है वो, तो उसमें मैंने रुद्राक्ष के बारे में बात करा था, मैं सत्ताईस मुखी के बारे में, उसकी पावर के बारे में बात कर रहा था। तो फिर वहाँ से लोगों ने हमारा पेज देखा आहुति वाला, तो उससे हमें इतना पुश मिला है कि जो चीज़ तीन महीने में होने वाली थी वो एक महीने के अंदर अंदर ही हो गई।
चलो लवली,
वाह भाई वाह,
Nice one, nice one.
Nice one.
तो भाई मौज कर दी।
क्या भाई, हमारी जनता बहुत लॉयल और बढ़िया है, ऐसा नहीं है, तो इन्हें बढ़िया बढ़िया इन्फॉर्मेशन आप देते रहो। तो भाई कुछ बताओ यार ये रुद्राक्ष के बारे में, इसके असर के बारे में, और आपकी पर्सनल लाइफ में क्या असर हुआ, कुछ बताओ।
सबसे बड़ा तो मैं खुद इसका सबसे बड़ा प्राइम एग्जांपल हूँ। मैं पहनता हूँ विशेष rudraksh. नॉर्मल rudraksh आपको दस बीस रुपये का दाना मिल जाएगा कहीं भी। ये नॉर्मल rudraksh है, इसका कलर भी अलग है, इसका शेप भी अलग है और ये हर तरह से अलग है उससे। इसकी स्टोरी जो है मैंने बताया था ना कि जहाँ से मैं चीज़ें लेता हूँ वो मैं शेयर नहीं कर सकता कि मैंने क्या लिया है, कैसे लिया है। लेकिन मैं इतना, मैंने लास्ट टाइम ही माना था कि मैं मानता नहीं था इन चीज़ों को पहले, कि जब मैंने लिया था ना तो मैंने ये सोच के नहीं लिया था कि मेरे को कुछ हेल्प करेगा। ये था कि मैंने देखा, मैं मेरे को लगा कि मैं एसोसिएट कर रहा हूँ इस चीज़ के साथ कि ये मेरे पास होनी चाहिए, बस मैंने पहन लिया। तब से लेके अब तक एक तो मेरा ग्रोथ चार्ट जो लाइफ का है वो चेंज हुआ है। अब मैं कहूँ कि मैंने को बहुत ज़्यादा मेहनत करी, मैं यहाँ पे पहुँच गया, वो एक अलग सिनेरियो है। लेकिन मेहनत तो मैं वही बात की, मैं मेहनत तो दो ढाई साल से कर रहा था, तब क्यों नहीं हो रहे थे रिजल्ट्स, क्यों नहीं आ रहे थे? कि इसके पहनने के बाद मेरे को रिजल्ट्स आना चालू हुए तो मैं इसको क्रेडिट दूंगा। दूसरा मेरे पास सबसे बड़ा हुआ, अभी मेरा एक रियलिटी शो का ऑडिशन था, रिसेंट की बात है, मतलब पंद्रह बीस दिन की बात है, रियलिटी शो का मेरा इंटरव्यू था, उससे
कौन सा रियलिटी शो बता दो?
business वाले कौन से रियलिटी शो में जाते हैं?
<laughs> नहीं नहीं अभी <laughs> तो
हाँ, रिवील नहीं कर सकते, ठीक है।
रियलिटी शो, एक business का नाम नहीं लेंगे।
<laughs> तो जो मेरा ऑडिशन था तो उससे पहले मैं वृंदावन में था।
<laughs>
हम हर साल वृंदावन जाते हैं, वहाँ पे भागवत कराते हैं। वृंदावन से जैसे मैं दिल्ली पहुँचा हूँ, बाकी सब वृंदावन में ठहरे क्योंकि उन, उन अभी लंबा था वो हमारा। मैं दिल्ली पहुँचा हूँ, दिल्ली पहुँच के जो मेरा चेन था जिसमें मैंने rudraksh पहना था, आप देखो लास्ट पॉडकास्ट में मेरा चेन अलग था, मेरा चेन टूट गया। चेन टूटने की वजह से मेरे को चेन उतार के रखना पड़ा, तो rudraksh भी उतार के रखा मैंने। मैं दो घंटे के लिए मैंने रेस्ट ली है, उसके बाद पहुँचते ही चेन उतारी, दो घंटे रेस्ट ली। रेस्ट लेने के बाद मेरी हालत ऐसी हो गई थी कि मैं उठ के बेड से वॉशरूम तक नहीं जा पा रहा था।
क्या हो गया था?
फूड पॉइजनिंग हो गई थी। मैंने कुछ ऐसा खाया भी नहीं था कि जिससे फूड पॉइजनिंग हो। उसके बाद शाम के छः बजे मैं दवाई लेने के लिए गया हूँ, तो वो मैंने दो दिन रखे हुए थे कि हम रिहर्सल्स करेंगे प्रॉपर, मतलब शो शोकेस करेंगे बढ़िया चीज़ कि कोई ब्रांड आया, मतलब ऐसा करेंगे। तो कुछ कर ही नहीं पा रहा था मैं। मेरी टीम सेम मतलब उसी होटल में ठहरी हुई थी, मंजीत अभी आया हुआ है तो वही वहीं पे था, मंजीत था, मेरी खुद की टीम थी पूरी। तो मैं तो कुछ कर नहीं पा रहा था। फिर हमने गए दवाई ववाई ली, अगले दिन पूरा दिन मैंने दवाई का कोर्स किया, फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। पूरा दिन जो रिहर्सल होने वाली थी मैं किसी भी रिहर्सल का पार्ट नहीं बन पाया। उसके नेक्स्ट डे फिर से हाफ डे तक कुछ भी नहीं, कोई दवाई नई दवाई ले रहे हैं, कोई असर ही नहीं कर रही। नेक्स्ट डे शाम को मंजीत आता है और मंजीत बोलता है कि मैंने आपका पॉडकास्ट सुना था लास्ट वाला, जिसमें आपने अपने rudraksh के बारे में बात की थी कि इसने आपको इस तरह से हेल्प किया है, तो आपने वो पहना नहीं हुआ है। तो फिर मैंने कहा कि ये टूट गया है तीन दिन पहले से। फिर उसने मेरे को पूछा कि आप तब से बीमार नहीं हो?
मेरे को तब स्ट्राइक किया कि यार मैंने ये क्यों नहीं सोचा इस चीज़ के बारे में। मैं तब से सोच रहा हूँ कि दवाई दवाई दवाई, क्योंकि यार तब दिमाग मेरा किसी और चीज़, मेरा दिमाग था पूरा कि हम शो कैसे करेंगे या ऑडिशन कैसे करेंगे, मेरा इस चीज़ में माइंड ही नहीं जा रहा था। उसने मेरे को बोला, फिर वो खुद चेन लेके आया एक नॉर्मल सी, उस चेन में उसने डाल के पहनाया मेरे को, उसका दवाई ली मैंने रेस्ट करके, सुबह जब मैं उठाऊँ मैं ठीक। अब मैं बोलूँ कि इसने मेरे इसकी इसमें पावर नहीं है तो फिर तो मेरे साथ मूर्ख कोई नहीं होगा यार, मेरे साथ बेवकूफ़ कोई नहीं होगा। अभी जैसे आहुति की बात करें हम अपने स्टार्टअप के बारे में, तो हमारे पास जब लोग आते हैं तो जो हमने स्टार्टअप बनाया ना, हमने कुछ इस तरह से बनाया कि business से ज़्यादा हम लोगों को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं, क्योंकि ये rudrakh एक ऐसी चीज़ है ना, अगर आपने गलत धारण कर लिया तो आपका बहुत गलत नेगेटिव इफेक्ट इस पर, आपको बहुत नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर आपने सही धारण कर लिया तो आपको सबसे ज़्यादा पॉजिटिव इफेक्ट भी यही देगा।
पर ये गलत धारण किस वे में हो जाता है?
गलत धारण ऐसे हो सकता है कि आपने पहला गलत धारण किया, आपने गलत rudrakh, मतलब आपको अगर पाँच मुखी सही रहेगा, आपने चार धारण कर लिया, ठीक है। इसमें दो चीज़ें मैटर करती हैं, एक तो आपकी कुंडली के हिसाब से, दूसरा आपके अंक ज्योतिष न्यूमरोलॉजी के हिसाब से, क्योंकि कुछ नंबर जो हैं वो लोगों के लिए अनलकी होते हैं। अब आपकी कुंडली आपको कह रही है कि आपको एक्स rudraksh पहनना चाहिए, लेकिन अगर एक्स आपके लिए सही ही नहीं है तो वो आपको नेगेटिव इफेक्ट देगा। तो ऐसा rudrakh आपको पहनना चाहिए जो आपको दोनों तरह से सही प्रभाव दे। तो क्योंकि जो मेरे को फाउंडर वो खुद एक जो है वो ज्योतिषाचार्य हैं, तो उनको अंक ज्योतिष का भी नॉलेज है, उनको कुंडली का भी नॉलेज है, और उसके ऊपर भी हमने एक और गुरुजी है हमारे पास जिनसे हम बाद में एक और कंसल्टेंसी लेते हैं कि कोई भी कस्टमर हमारे पास आता है तो हम आप, आप मान लो आपने मेरे से बोला कि मेरे को पाँच मुखी rudrakh चाहिए, हम आपको कट टू कट पाँच मुखी नहीं देंगे।
पहले जांच पड़ताल होएगी।
पहले हम आपसे पूछेंगे, हाँ, कि आपसे पूछेंगे आपका डेट ऑफ बर्थ हमें बताइए, आपका नाम पूरा पता लेंगे, फिर हम चेक करेंगे। क्योंकि हम पाँच मुखी देखें ना, हो सकता है कि पाँच मुखी मेरे को ज़्यादा प्रॉफिट दे रहा हो, मैं ऐसे business की बात करूँ, हो सकता है पाँच मुखी को ज़्यादा प्रॉफिट दे रहा हो, चार मुखी कम दे रहा हो, लेकिन अगर आपको चार मुखी सही है ना तो मैं आपको चार मुखी दूंगा, क्योंकि अगर मैंने पाँच मुखी दे दिया तो मैं पाप का भागीदार बन जाऊँगा उस केस में, जो कि मैं कभी नहीं बनना।
भाई ये तो सही चीज़ है, आप देख के दे रहे हो क्योंकि अगले बंदे को भी फायदा हो रहा है, सिर्फ आप अपना फायदा ही नहीं देख रहे, अगले बंदे का भी देख रहे हो, तो अच्छी चीज़ है।
बिल्कुल। और सिर्फ सिर्फ rudrakh ही नहीं देते हैं, मतलब rudrakh जैसे हमने दिया किसी को, तो ऐसा नहीं कि आपको हमने rudrakh दे दिया। rudrakh को पहले rudrakh हमारे पास आता है, उसके बाद rudrakh का रुद्र अभिषेक होता है, उसका उसकी प्राण प्रतिष्ठा हम करते हैं। ये सब का कुछ भी हम चार्ज नहीं करते हैं कस्टमर से, ग्राहक जो भी आता है इसका हम एक भी रुपया चार्ज नहीं करते हैं। ये एज अ सेवा हम इसको मानते हैं, क्योंकि जब आपका rudrakh पहुंचेगा ना तो आपको सिर्फ वो धारण करना है, क्योंकि लोगों को पता नहीं होता कि वो धारण कैसे करना है, तो वो सब हम पहले करके जो है वो देते हैं। हमारे पास एक मुखी से लेकर सत्ताईस मुखी तक हम rudrakh है हमारे पास। तो सबसे फैसिनेटिंग rudrakh मेरे को लगता है सत्ताईस मुखी। तो जैसे मैंने कहा कि मैं रामायण से बहुत ज़्यादा है ना जुड़ा हुआ हूँ, सत्ताईस मुखी rudrakh जो है वो रावण पहनता था।
अच्छा।
सत्ताईस मुखी रुद्राक्ष रावण को शिव शंकर ने दिया हुआ था, तो उसकी वो पावर है, इतनी पावर जो कि सिर्फ रावण ही सहन कर सकता है। सत्ताईस मुखी आप खरीदने जाओगे ना, पाँच लाख का भी मिलेगा आपको, पचास लाख का भी मिलेगा आपको, एक करोड़ का भी सत्ताईस मुखी मिलेगा। अभी इतना महंगा होने के पीछे के भी बहुत सारे रीजंस है। एक तो रेयर होता है, मिलता नहीं है। दूसरा इसकी इतनी पावर है ना, इसको नॉर्मल आदमी वैसे ही धारण नहीं कर सकता है कि अगर नॉर्मल आदमी धारण करेगा वो उसकी शक्ति सहन ही नहीं कर सकता। तो अब आप खुद सोचो कि जो बंदा पाँच लाख या दस लाख रुपए एक रुद्राक्ष के लिए दे सकता है ना, वो बंदा खुद कितना पावरफुल होगा।
वो खुद ही आम आदमी नहीं होगा।
आम आदमी नहीं होगा वो, कोई कंपनी चला रहा होगा या फिर किसी अच्छे किसी भी फील्ड में टॉप पे बैठा होगा, तो वो बंदा इतना पैसा खर्च कर सकता है और वही लोग उसको धारण कर सकते हैं।
हाँ।
तो ऐसे है बहुत से।
अभी कुछ लोग शायद बोल सकते हैं कि आपका जो रुद्राक्ष बॉडी को टच नहीं हो रहा था, इसका भी एक रीज़न दे दो, आप ये इसको ऊपर क्यों पहनते हो ऐसे?
ये देखो, ये तो ये तो किसी ने बनाई है ना धारणा, अंदर होना चाहिए बाहर होना चाहिए। मैं इसको बाहर इसलिए रखता हूँ कि इसकी शेप मेरे को ऐसा लगता, जब मैंने लिया था तो मेरे को इसकी, इसकी शेप ऐसे लगती है जैसे नज़र नहीं होती या भगवान की तीसरी आंख है, मैं ऐसा समझता हूँ। तो जब मैं इसको बाहर रखता हूँ मेरे को ऐसा फील होता है कोई नज़र वज़र जो है मेरे को नहीं लगेगी, ऐसा मैं समझता हूँ कि ऐसे टकरा के बाहर चली जाएगी, तो इसलिए मैं इसको बाहर रखता हूँ। वैसा कुछ नहीं है, अब इसको बाहर रखने का और क्या ही रीज़न हो सकता है।
तो भाई आहुति के थ्रू आप सिर्फ रुद्राक्ष बेचते हो, मतलब लोगों को देते हो, या फिर जेम स्टोन्स और वो सब भी है?
हमारे पास सब चीज़ें जो भी सनातन धर्म से रिलेटेड है, उसमें चाहे जेमस्टोन्स आ जाएँ, चाहे रुद्राक्ष है।
अच्छा।
रुद्राक्ष भी हमारे मेनली मेन हीरो प्रोडक्ट है। उसके अलावा तुलसी माला होगी या सब चीज़ें, लेकिन हम कोई भी चीज़ जो है वो आपको ऐसे नहीं देते हैं। हर चीज़ जान,
भाई ये मुझे बेस्ट चीज़ लगी भाई सच में कि आप रुद्राक्ष का भी रुद्राभिषेक कर रहे हो, उसकी प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हो, वरना लोग नहीं करते भाई, ऐसे ही दे देते हैं कि इस दिन डाल लेना बस ख़त्म।
पर ये भी नहीं बताते तुम्हारे लिए ये सही रहेगा वो सही रहेगा, बस दे देते हैं। पांच मुखी चाहिए अच्छा लो, चार मुखी चाहिए ये लो।
सही में
लोग ऐसे करते ही हैं। मैंने खुद जब लिया था तो मेरे को किसी ने नहीं बताया। अगर मेरे को भी अभी मैं मैंने खुद के लिए मंगाया हुआ है शिव कवच। शिव कवच आता है, उसमें एक से चौदह मुखी तक के रुद्राक्ष आते हैं और नीचे एक मुखी रुद्राक्ष होता है, तो वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है। इंसानों को ऐसे जनरली प्रेफर बोला जाता है कि आप एक से चौदह मुखी ही धारण करना, कि जो भी लिखा हुआ है, क्योंकि एक से चौदह मुखी तक का ही शिव शिव पुराण में जिक्र है। तो
भाई रुद्राक्ष की हिस्ट्री पता है आपको, ये है क्या चीज़? और
जो नॉर्मल बुक्स में लिखा हुआ है, जो ग्रंथों में लिखा हुआ है, उसके बारे में जो मैंने पढ़ा हुआ है मैं वो बता सकता हूँ कि जब भगवान शंकर, जब सबसे पहली जो उनका सती माता, जो हमने सुना है कि सती माता ने अग्नि में प्राण दे दिए थे, जब वो उनको लेके निकले थे तो वियोग में जब वो रोए थे तो रोने के बाद जो आंसू गिरे थे, वो जो आंसुओं से जो वृक्ष उत्पन्न हुआ रुद्राक्ष, सबसे पहला जो आंसू है वो एकमुखी रुद्राक्ष था, तो इसीलिए उसको एकमुखी बोला जाता है। एकमुखी शिव का रूप होता है डायरेक्ट। आपने एकमुखी अगर पहन लिया तो आप में जो मतलब ऐसा माना जाता है कि एक मुखी में खुद शिव की शक्ति है, तो इतना पावरफुल है एक मुखी रुद्राक्ष। और एक मुखी कोई भी पहन सकता है विदाउट कंसल्टिंग एनीबडी। एक मुखी ऐसा रुद्राक्ष है।
और वो इजीली मिल जाता है, रेयर है।
एक मुखी भी ढूंढना बहुत मुश्किल है। एक मुखी का जो मून शेप रुद्राक्ष है वो मिल जाता है अगर आपको चाहिए हो तो, लेकिन एक मुखी पूरा गोल रुद्राक्ष मिलना बहुत मुश्किल।
इसमें फेक भी बेच देते होंगे कुछ लोग।
आराम से
भाई क्योंकि ये मैन्युफैक्चर तो होते होंगे ना जो फेक बनाते हैं, मतलब ये आप मिलना क्या कह रहे हो, मतलब एक रेयर स्टोन कहीं से मिलता है या क्या कह रहे हैं आप?
मिलना एज इन की एक सर्टिफाइड, एक लैब टेस्टेड रुद्राक्ष मिलना बहुत मुश्किल है एक मुखी, क्योंकि आप रुद्राक्ष को कैसे टेस्ट करोगे? एक तो वो हमारे पुराने तरीके हैं कि आप पानी में डालोगे तो डूब जाएगा, है ना, ऐसे ऐसे तरीके हैं, या आप किसी शहद में डालोगे तो वैसा है, उसके एक दो तरीके हैं टेस्ट करने के। लेकिन सबसे बड़ा टेस्ट है कि आप उसको लैब में टेस्ट कराओ, जो कि हम करवा के देते हैं कि लैब टेस्ट होना चाहिए, साथ में उसका आपके पास एक्सरे होना चाहिए, क्योंकि जो लकड़ी होगी वो दिख जाएगी और जो रुद्राक्ष होगा उसका अलग से पता चलेगा कि रुद्राक्ष है, इस तरह से पता चल जाता है।
अच्छा भाई, आप अभी वृंदावन भी गए थे, वो कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस, वो बताओ।
वृंदावन, जैसे मैंने कहा कि हम हर साल जाते हैं, तो वृंदावन का मेरे को मेरी मम्मी से मिला हुआ है। मेरी मम्मी बहुत बड़े ठाकुर जी के भगत हैं और हमारी पूरी फैमिली मतलब ठाकुर जी को हम बहुत पूजते हैं। तो वृंदावन का ऐसा था कि सबसे पहले वृंदावन गए थे हम सिर्फ वृंदावन दर्शन करने। फिर वहाँ पे मम्मी को लगा कि नहीं, हम भागवत हम वृंदावन में करवाएंगे, हम एक भागवत अपने घर पे करवाते हैं, तो मेरे को वृंदावन में भागवत करवाना है। तो उसका नेक्स्ट ईयर गए तो वृंदावन में भागवत करवाया हमने। तो हर साल जाते हैं। इस बार जाना बहुत अलग था मेरे लिए पर्सनली, क्योंकि इस बार ना एक मैं एक फ़ेज़ के बाद जा रहा था मैं, कि जब मैं पहली बार वृंदावन गया था मैं अकेला गया था सबसे पहले, जब मैं स्टार्टअप शुरू करने वाला था दीवा, तो जब मैंने कहा था ना कि मैं पूरे इंडिया ट्रैवल किया था मैंने उसके लिए, तो इंडिया ट्रैवल शुरू मैंने किया था वृंदावन से, सबसे पहले वृंदावन गया था। तो इस बार जब मैं आया था तो इस बार एक सक्सेस के बाद आया था मेरे खुद के लिए, कि जो मैंने लाइफ में सोचे हुआ था कि अपने पापा को गाड़ी गिफ्ट करनी है, एक अच्छी बाइक, मटीरियलिस्टिक सक्सेस, उसके अलावा कुछ लोगों का एम्प्लॉयमेंट दिया हुआ है, एक अच्छा नाम है, तो वो उसके बाद इस बार मैं वृंदावन गया था। तो जब मैं वृंदावन गया था तो मेरे को ये रियलाइज़ हुआ कि फर्स्ट डे तो मैं वैसा था जैसे मैं नॉर्मल रहता हूँ, मेरे को रियलाइज़ हुआ कि यार यहाँ पे तो फेक नहीं बनना है। मेरे को रियलाइज़ हुआ मैं फेक बन रहा हूँ, खुद को ही रियलाइजेशन हो गया था मेरे को ये सोशल मीडिया पॉडकास्ट के बाद कि मैं कुछ तो फेक कर रहा हूँ, जो मेरे सोशल मीडिया पे मेरे को खुद को दिख रहा है, सबको पसंद आ रहा है वो अलग चीज़ है। तो वो रियलाइजेशन के बाद मैंने मतलब धोती कुर्ता वगैरह पहन लिया, सब कपड़े उतार दिया और मैं अकेला चला गया था बांके बिहारी टेम्पल उधर। फिर वो रियलाइजेशन जैसे हिट हुआ ना कि ये नहीं, तो मैंने खुद फिर मैंने एक शूट भी किया कि मैंने कहा कि सारी दुनिया के सामने मैं जितना मर्जी ये बन जाऊँ, लेकिन मैं जब मेरे पास कुछ भी नहीं था ना तब मैं यहाँ पे आया था।
वृंदावन, इन्होंने मेरे को सब कुछ दिया है और जिन्होंने सब कुछ दिया है वहाँ पे आके अब मैं ये बोलूँ, दिखाऊँ कि ये देखो मेरे पास ये सब कुछ है, तो क्या है? मैंने कहा कि यहाँ पे आके भी, यहाँ पे आके वैसे ही रहना है जैसे मैं पहली बार आया था, और अब पूरी ज़िंदगी मेरे को ऐसे काटनी है कि जो भी है उस उनने दिया कभी वो छीन सकते हैं। तो फालतू का फेक शो ऑफ नहीं करना है, दिखावा नहीं करना है और वैल्यू क्रिएट करनी है।
लवली भाई, आप ऐसी वैल्यू क्रिएट करते रहो, हमारी जनता के साथ बढ़िया बढ़िया बातें शेयर करते रहो, एक्सपीरियंसेस शेयर करते रहो, यही चाहते हैं हम।
मजा आ गया भाई।
एंड, uh, अंकुश भाई के साथ बात करके हमेशा मज़ा आता है। और अगर आपको इस पॉडकास्ट में मज़ा आया तो कमेंट करो पार्ट थ्री के लिए कि हम अंकुश भाई को दोबारा बुलाएं, एक और बढ़िया सा पॉडकास्ट करें उनके साथ। और, अ,
अंकुश को रीच आउट करने के लिए सारी डिटेल्स इंस्टाग्राम और इनकी वेबसाइट के हैंडल्स ये सब डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे।
डिस्काउंट फिर से चालू कर देंगे लास्ट टाइम वाला।
<laughs> भाई इस बार नया कर दो, नया अनाउंस कर दो यहाँ कोई।
<laughs> हाँ,
ट्वेंटी परसेंट किया था लास्ट टाइम तो। चलो अगर कोई भी आता है आहुति के पेज के लिए स्पेशली कर देते तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट।
चलो जी ये लो, वाह जी वाह। <laughs>
<laughs>
जनता से बोलते हैं जिस फंड रेज की हम बात कर रहे थे उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो प्लीज़ जाके जितनी आपसे हो सके मदद कर देना, जाके कुछ भी आप Donate कर दें।
ये फंड जो है डायरेक्ट, ये फंड जो भी जहाँ भी जाएगा ये डायरेक्ट सीएम फंड में हम डालेंगे। सो
वेरीफाइड, वेरीफाई कर कर ही हम लोग
वेरीफाइड सोर्सेज से, अ, हम, अ, अकाउंट डिटेल्स नीचे मेंशन कर रहे हैं, तो सब कुछ बिल्कुल आपसे लेके वहीं तक जाएगा।
वेरीफाई करके, वेरीफाइड सोर्सेज।
और ये मत सोचना दस ही रुपए हैं, पाँच रुपए हैं या सौ रुपए हैं, भाई कर देना जितना है, जितना आपसे होता है कर देना।
और जो आपसे बन पड़े ज़रूर करो। और बाकी अंकुश, अ, अपने इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे कंटेंट अपलोड कर रहे हैं रामायण और business का कोलैबोरेशन करके, तो उसके लिए उनको फॉलो कैसे करना है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। उनके यूट्यूब चैनल का गोल बटन यहीं कहीं स्क्रीन पे आ रहा है, सब्सक्राइब कर दो। हमारे चैनल पे नए हो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके जाना। मिलते हैं आपसे नए पॉडकास्ट में।
नए पॉडकास्ट।
जय श्री राम।
जय श्री राम।